Welcome to the yet another session of Wow Wellness. ये जो संडे है इसमें हम ये वाव वेलनेस में आज का जो टॉपिक लेके चल रहे हैं, और वो टॉपिक है हमारे walking के बारे में। हर आदमी walking करता है, हर आदमी जॉगिंग करता है, हर आदमी जो है walking के फायदों को जानता है। लेकिन walking के फायदों के साथ-साथ बहुत सी सारी चीजें हैं जिसको पूरा का पूरा पकड़ के एक टॉपिक ऐसी आई कि बहुत लोगों का डिमांड था कि walking के बारे में बहुत सारी मिथ्या धारणाएँ हैं, myths हैं, फैक्ट्स हैं, तरीके हैं, उसको कैसे कवर किया जाए एक टॉपिक में। तो उस एक टॉपिक में लिया है, इसीलिए आज का टॉपिक जो लिया गया है वो है everything you wanted to know about walking. Everything means almost everything. I am going to cover it all. आज के सेशन में मैं गागर में सागर डाल के आपको देने की बात कर रहा हूं। All science backed and all authentic information, all research based information, ताकि आपको कम समय में सारा कुछ एक साथ मिले। And I am going to make your next 45 minutes worth, because in next 45 minutes मैं जो चीजें आपको बताने जा रहा हूं वो पहला तो endless health benefit of walking की बात करें, क्योंकि मतलब आप गिनते चले जाएं walking के बेनिफिट, बेनिफिट खत्म नहीं होंगे। तो एंडलेस जो बेनिफिट्स हैं उसकी बात हम करेंगे, उसमें से चुने हुए टॉप बेनिफिट्स की बात करें। Plus I am going to tell you 5 surprising benefits of walking that you may not know. कुछ ऐसे surprising benefits walking से हो सकते हैं जो शायद हमें पता नहीं है। फिर मैं आपको 5 ऐसे तरीके बताने जा रहा हूं जिससे walking को आप अपने डेली रूटीन में incorporate कर सकते हैं। बहुत समय से सोच रहे हैं, बहुत स्ट्रगल करते हैं, लेकिन walking होता है, बीच में छूट जाता है, पकड़ते हैं छूट जाता है, वो incorporate हो जाए। फिर मैं आपको 5 ऐसे टिप्स बताने जा रहा हूं जिससे कि आप डेली steps को इंश्योर कर सकते हैं कि जैसे आपने तय कर लिया कि 8000 कदम, 10000 कदम, तो 8000 कदम को सुनिश्चित कैसे करें, इसके लिए भी मैं 5 टिप आज आपको देने जा रहा हूं। मैं आज आपको 5 myths एंड फैक्ट्स बताने जा रहा हूं, मिथ्या धारणाएँ बताने जा रहा हूं walking का। एंड हम कुछ और भी टॉपिक्स कवर करेंगे, जैसे how to walk, कैसे वॉक करें, सही करेक्ट वे ऑफ walking क्या है, या फिर, uh, how much should you walk, कितना कदम चलना चाहिए, कितना कदम बहुत ज्यादा है, कितना कदम बहुत कम है, कितना होना चाहिए, कितना नहीं होना चाहिए। When to walk, कब वॉक करें, सुबह में करें, शाम में करें, खाने के बाद करें, रात में करें। तो इन सारी चीजों को हम इस अगले 40 मिनट में डिकोड करेंगे और उसकी बातें करेंगे। तो हम सब तैयार हैं और हम आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले तो मैंने बताया एंडलेस बेनिफिट के बारे में कि अनगिनत तरीके से वर्ड यूज कर सकते हैं आप कि फायदे हैं। आपने अपने फोर फादर से, अपने पिता से, अपने दादाजी से, अपने नाना जी से भी सुना है और अभी तक सुना है, एक्सपीरियंस किया है, बचपन से लेके अभी तक जो भी उम्र में हम लोग हैं, walking के फायदे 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 ही देखे हैं और walking को हमेशा से सराहा गया है, समझा गया है। तो फायदे तो सबको पता है। तो इसको समराइज करने के साथ साथ कुछ बुलेट पॉइंटर्स की बात करें कि मुख्य फायदे यदि लिए जाएं और या तो जो फायदे हमें पता है उसको रिकैप किया जाए, तो सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि walking is the best and simplest aerobic exercise. Yes, ये एक एरोबिक एक्सरसाइज का सिंपलेस्ट फॉर्म यदि कहा जाए तो ये बेस्ट स्टेटमेंट होगा। एक यदि ब्रिस्क walking किया जाए तो उसके अंदर ट्रिमेंडस पावर है बॉडी और माइंड को बेनिफिट देने का। और जो बेस्ट थिंग है कि ये जो है परफॉर्म किया जा सकता है, walking कौन कर सकता है तो कोई भी कर सकता है, छोटा सा बच्चा भी कर सकता है, एकदम वृद्ध आदमी जो है भले वो स्टिक लेके छड़ी के सहारे करे लेकिन walking कर सकता है। तो walking की जो खासियत है वो है कि all person at any age group ये कर सकता है and any stage of life में कर सकता है। एक और बात है walking के साथ साथ कि वो walking के साथ ही सब, सबसे बड़ी बात जो है वो ये कि केवल फायदा है, कोई नुकसान नहीं है। Walking का कोई डिसएडवांटेज नहीं है। अभी तक कहीं पे ऐसा कोई साइंस, ऐसा कोई रिसर्च, ऐसा कोई टॉपिक ने ये नहीं बताया कि walking से नुकसान है। ऑफ कोर्स यदि आपके पैर में कोई तकलीफ है, नर्व में कोई तकलीफ है, उस समय डॉक्टर ने कहा है कि walking अभी नहीं करना चाहिए, that's a different thing altogether. But walking per se करने से यदि कोई नुकसान होता है, ऐसा कहीं नहीं होता है। तो ये एक ऐसा चीज है जिससे केवल फायदा है, कोई नुकसान नहीं। मैं एक रेफरेंस देना चाहता हूं हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के एक रिसर्च का, जहां पे ये बताया गया कि अकॉर्डिंग टू दिस स्टडी, ये जो रिसर्च है उसके हिसाब से walking फॉर जस्ट ढाई घंटा in a week, 2.5 hours in a week, एक सप्ताह में यदि आप ढाई घंटा walking करते हैं total, which is very small, तो इससे 21 मिनट अ डे की यदि आप कैलकुलेशन लेके चलें तो हार्ट डिजीज का जो खतरा है वो 30% कम हो जाता है। 30% हार्ट रिस्क जो है, हार्ट डिजीज का रिस्क आपका कम हो जाता है यदि आप 25 मिनट दिन का यदि walking करते हैं तो। तो ये इस तरीके की रिसर्च और डेटा हैं जो बार-बार कंपेल करते हैं कि walking इस तरीके की चीज है।
एंड ये एक स्टेटमेंट है थॉमस जेफरसन का, जो ये कहता है कि of all exercises walking is the best. अभी तक जितने तरह की एक्सरसाइज इजाद किए गए, किए गए, प्रैक्टिस किए गए, उसमें से walking को बेस्ट का दर्जा दिया गया। And why it is the best, इसको बेस्ट क्यों कहा गया? ये इसलिए कि इसके रीजंस भी एंडलेस हैं। जैसे फायदे एंडलेस हम गिन रहे हैं, रीजन भी एंडलेस हैं। बट आज के इस सेशन में हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ साइंस बैक्ड benefits, टॉप फायदे benefits. Let us get started with one by one. जो पहला चीज मैं बताऊंगा फायदे में, वो कि walking एक natural फेनोमेना है। आप सब समझ सकते हैं, बच्चा जब एकदम छोटा होता है तो पहले उसको खड़ा करना हम सिखाते हैं और बच्चा फिर चल पड़ता है। तो walking इतना natural है, तो natural फेनोमेना है। ये एक बेसिक एक्ट है। किसी भी ह्यूमन बीइंग की बात करें तो उसका ये बेसिक एक्ट है और इसके लिए किसी तरीके का कोई एफर्ट नहीं डालना पड़ता, पर से एफर्टलेस होता है और इसीलिए इसको natural exercise कहा जाता है। कंप्लीट natural exercise है। Walking जो है वो एरोबिक्स के benefits देता है। एरोबिक आप में से बहुत लोग करते होंगे, खासकर जो हमारे यहाँ पे महिलाएं हैं वो बहुत ज्यादा एरोबिक पे फोकस करती होंगी। तो ये जो एरोबिक है उसके जो जो फायदे आप गिने उसका फायदा आपको walking में मिलता है। तो walking is the only exercise that gives you the benefits of aerobic बिना किसी खर्चे के, बिना किसी बात के। Walking जो है आसान है। Walking करने के लिए कोई तामझाम नहीं करना पड़ता है, कोई प्रिपरेशन नहीं करना पड़ता है। Walking के लिए कहीं पे गाड़ी में बैठ के किसी gym में कहीं पे जाना नहीं पड़ता है। जाने के लिए वैसे भी लोग जाते हैं और जाके ट्रेडमिल में वॉक करते हैं, that's fine. But then walking करने के लिए आपको किसी तरीके का कोई तक, तकल्लुस करने का जरूरत नहीं होता और वो इजियर होता है। अब चाहे आप वन ईयर ओल्ड हो, चाहे आप एकदम वृद्ध हो, walking जो है उसको सीखना नहीं पड़ता है। You do not need to learn. अगला जो पॉइंट मैं कहता हूं वो ये है कि walking सेफेस्ट है, इंजरी फ्री है, कोई तरीके का इंजरी होने का चांस नहीं है। आप दौड़ भी रहे हैं तो शायद गिर जाएंगे, इंजरी होगा। आप यदि कोई भी तरीके का gym कर रहे हैं, कोई भी तरीके का एक्सरसाइज कर रहे हैं, हाई इंपैक्ट एक्सरसाइज कर रहे हैं, लो इंपैक्ट कर रहे हैं, आपको कहीं ना कहीं चोट लगने का, इंजरी होने का खतरा रह सकता है। बट walking एक ऐसी चीज है कि हम हमेशा से चलते रहे हैं, सुबह शाम चलते रहे हैं, natural प्रक्रिया है, तो इसमें किसी तरीके का रिस्क हो जाए ऐसा बात नहीं है। एक और बात है कि इसमें कोई खर्चा नहीं है। Walking करना हो आपको इसके लिए कुछ खर्च करनी पड़े ऐसा नहीं है। Walking का कोई खर्चा नहीं है। तो इसको कहा जा सकता है कि मोस्ट इनएक्सपेंसिव एक्सरसाइज है जिसका कोई खर्चा नहीं।
एक और बात है कि walking जो है आपके बॉडी के जो मसल्स हैं उनको जो है स्ट्रेंथन करता है, उनको मजबूत बनाता है और उनमें फ्लेक्सिबिलिटी लाता है। ये दोनों बातें साथ साथ हो रही हैं walking में। आपको सिर्फ शायद पैर के किसी हिस्से में ये महसूस हो रही हो, लेकिन ये पूरे बॉडी का एक तरीके से ये जो है मसल और उसके फ्लेक्सिबिलिटी पे काम करता है। और एक और चीज इसमें आ रही है कि मसल जो है ये एक मसल नहीं होके मसल ग्रुप्स हैं, बहुत सारे मसल ग्रुप्स हैं बॉडी में। और walking जो है बेस्ट exercise है टू कीप फिट, because ये क्या करता है, तो ये जो है मोस्ट ऑर्गन्स, शरीर के जितने ज्यादा से ज्यादा ऑर्गन्स हैं उनको और उस पूरी, पूरी सिस्टम जो है बॉडी की उसको उसमें कहीं ना कहीं कनेक्ट करता है। जब आप तेज तेज चलते हैं तो आपकी सांस भी चलती है, आप लंबा चलते हैं तो सांस भी चलती है, और जब सांस चलती है तो फिर हार्ट का भी कुछ होता है, हार्ट का होता है ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ता है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने से कुछ और होता है। फिर उसी तरीके से आपकी जो बाकी की प्रणालियां हैं, खासकर पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम, उसमें भी बहुत सारी प्रक्रियाएं होती हैं। जैसा कि एक एंडलेस बेनिफिट जो हम गिन रहे थे उसमें यह भी है कि यदि आप walking करते हैं बढ़िया से तो आपका पाचन तंत्र बहुत बढ़िया रहता है। यदि आप walking करते हैं तो आपको यदि किसी तरीके का कोई इन्फ्लेमेशन है, किसी तरीके का कोई बात है तो उसमें फायदा होता है। walking करते हैं तो जो पेन है उसमें भी फायदा मिलता है। ऐसा इसलिए होता है कि ये सारा प्रणाली एक दूसरे से फिर कनेक्ट होता है और walking को उसका फायदा मिलता है। एक और कि कोई भी एज ग्रुप हो, जैसा तस्वीर में दिख रहा है, उसके लिए walking परफेक्ट है, बेस्ट exercise है कोई भी एज ग्रुप का। इसके लिए किसी तरीके का कोई फियर या प्रेजुडिस या पूर्व धारणा वाला कहानी नहीं है, walking किया जा सकता है। दीर्घायु, लॉन्जिविटी के पीछे सब लोग होते हैं। हर आदमी चाहता है कि हम ज्यादा से ज्यादा जिएं, बट क्या आपको मालूम है कि लॉन्जिविटी के लिए, दीर्घायु बनने के लिए walking सबसे बढ़िया प्रिस्क्रिप्शन है। यदि आप रेगुलर वॉकर हैं तो लॉन्जिविटी आपकी है, आप दीर्घायु बने रह सकते हैं। इसीलिए walk longer and live longer, आप हर जगह पे ऐसा स्लोगन सुनते होंगे या अच्छा खासा पॉपुलर स्लोगन है। यदि आप गूगल में डालेंगे walk longer and live longer तो आपको इस पे भर भर के बड़े बड़े ब्लॉग्स मिलेंगे या बहुत सारे आर्टवर्क मिलेंगे या बैनर्स मिलेंगे। That means इतना पॉपुलर सेइंग है ये, ओल्ड सेइंग। एक और बात है, ये कहीं भी कभी भी किया जा सकता है, एनी टाइम एनीवेयर। अभी आपको walking करने की इच्छा है, ये प्रोग्राम देखते देखते, इस सेशन को अटेंड करते करते आप वॉक कर सकते हैं। आप अपने दफ्तर में हैं, ऑफिस में हैं, वर्क प्लेस पे हैं, आप वहीं पे अपने केबिन में, अपने वर्क प्लेस में वॉक कर सकते हैं।
आप जहाँ पे हैं वहाँ पे वॉक कर सकते हैं। वॉक करने के लिए आपको किसी तरीके का कोई टाइम एडजस्टमेंट, जगह ढूँढने की जरूरत नहीं पड़ती। अच्छा, एक और चीज है, कहीं भी कभी भी तो है, बट ये जो है अकेले भी किया जा सकता है, किसी के कंपनी में भी किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि वो नहीं आए तो आज walking नहीं हुई, मेरे वो मित्र नहीं आए इसलिए walking नहीं हुई, मेरा अकाउंटेबिलिटी पार्टनर नहीं आया इसलिए walking नहीं हुई, ऐसा नहीं होता। Walking ऐसे भी कहीं भी हो सकता, कभी भी हो सकता है, किसी के साथ भी हो सकता है। और ये जो है आ, क्या बोलते,
Uh-oh, something's wrong. Please try again.
I am sorry, Siri got activated. अब प्रिवेंशन की बात करें, अभी तो हमने दीर्घायु होने की बात की, अभी प्रिवेंशन की बात करें, केयर की बात करें और थोड़ा सा क्योर की भी बात करें, निदान की भी बात करें, तो प्रिवेंशन और केयर के लिए walking को बेस्ट एक्सरसाइज माना गया है। अक्सर आप देखते होंगे कि किसी भी बीमारी के लिए जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर अक्सर आपको walking का सलाह जरूर देते हैं, डॉक्टर walking के लिए जरूर बोलते हैं। तो ये जो walking है इसलिए बोलते हैं कि इसका बहुतों से कनेक्शन है। Walking is the only exercise which is prescribed as curative measure also for so many diseases. Walking क्या-क्या करता है? तो सबसे पहले तो वो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। ये जो है आपके जो, जो रक्त संचार है, जिसको ब्लड सर्कुलेशन कहेंगे, उसको बढ़ाता है। ये जो आपके मूड को एलिवेट करता है, ये आपके स्ट्रेस को मैनेज करता है, आपके कॉर्टिसोल लेवल को नीचे ले जाता है, आपके हैप्पी हार्मोन्स को बढ़ाता है। और ये सारी प्रक्रिया जो होती है आपके पाचन को बेहतर करता है, आपके कॉन्स्टिपेशन को कम करता है, आपका जो कोलोन है उसको बेहतर करता है। तो ये सारे ऐसे ऐसे फैक्टर्स हैं जो एक तरीके से प्रिवेंशन तो कर ही रहे हैं, लेकिन आपको आपकी क्यूरेटिव मेजर की बात की जाए या आपके इलाज की, निदान की बात की जाए, कोई भी बीमारी हो उसके लिए, तो उसमें ये बहुत बढ़िया काम करता है। Walking अक्सर आपको ऑक्सीजन सप्लाई भी बढ़ाता है, क्योंकि walking ज्यादा करके आप सुबह में करते हैं और walking करते समय आप तेज तेज सांस भी लेते हैं, तो ये जो है उस तरीके से आपके ऑक्सीजन सप्लाई को बढ़ाता है। और माना जाता है कि ज्यादा से ज्यादा बीमारियाँ, किसी भी तरीके चाहे कोई बीमारी क्यों ना हो, आपका यदि श्वसन बढ़िया हो रहा है, ऑक्सीजन गेन ज्यादा हो रहा है, आप रिलैक्स ज्यादा रह रहे हैं, तो ये बेहतर होगा। तो उस तरीके से ये प्रिवेंशन और केयर की बात करते हैं। पावरफुल स्ट्रेस रिलीवर के रूप में walking को बेहतरीन तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
Walking को आइडियल माना जाता है आपके स्ट्रेस को और वरीज ऑफ लाइफ को कम्बैट करने के लिए। लाइफ में वरी नहीं होंगे ऐसा हो नहीं सकता। आज के समय में वर्क में, एजुकेशन में, स्टडी में, आपके बिजनेस में, आपके घर में, आपके कारोबार में, आपके सोशल मीडिया में, आपके रिलेटिव्स में, हर जगह पे कहीं ना कहीं स्ट्रेस तो रहेगा। क्यों स्ट्रेस है? कि you want more, you want more from that less time, you want more from that that money, you want more from something. तो ये जो ज्यादा वाली चक्कर है और समय कम, ज्यादा रिक्वायरमेंट पैसे कम, ज्यादा एक्सपेंशन का ख्याल और वर्किंग कैपिटल कम, ये आपको हमेशा से तनाव में रखता है, हमेशा से व्यस्त रखता है। तो ये वरीज होते हैं और इस वरीज के लिए walking बहुत ज्यादा कारगर प्रभावी होता है। कैसे, मैं बताता हूं। Walking जो है आपको जो है एक तरीके से वेल बीइंग का फीलिंग कराता है। आपको ऐसा लगता है कि वो एक थ्री इडियट मूवी में आपने सुना होगा all is well, all is well. तो ये जो all is well Aamir Khan वहां पे कहा करते थे, वो अपने को अच्छा वेल बीइंग महसूस कराने के लिए। बट क्या आपको मालूम है कि यदि आप walking करते हैं रेगुलरली तो ये जो ऑल इज वेल वाली बात है वो सही मायने में प्रकट होता है और सही मायने में body all is well form में जाता है, बिकॉज सारे ऑर्गन्स उसमें इन्वॉल्व होते हैं। एंडोर्फिन, एंडोर्फिन एक केमिकल जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड वाली बात यदि की जाए तो उससे निकलने वाले हार्मोन्स, ये सारी चीजों को walking जो है बढ़िया से नियंत्रित करता है और ये सारी चीज आपके मूड लिफ्टिंग में, मूड एलिवेशन में, आपके पेन रिलीविंग में मदद करते हैं। तो या तो आपको किसी चीज की पीड़ा है, कोई ऑर्गन में कहीं ना कहीं पेन है, कहीं ना कहीं आपको वो तकलीफ दे रहा है, तो उसको रिलीफ कर रहा है और जो आपका मूड है उसको एलिवेट कर रहा है, बेहतर कर रहा है, बूस्ट कर रहा है, पंप अप कर रहा है और आपके तनाव को कम कर रहा है। तो ये उस तरीके से चतुर्दिक काम कर रहा है। अगली जो बात है वो है maintains your body in shape. हर आदमी बॉडी को शेप में रखना चाहता है। इसके लिए बहुत सारे लोग gym जाते हैं, कोई six pack, five eight packs कुछ कुछ बना रहा है, कोई डोले शोले बना रहा है, कोई फिट रहना चाहता है, कोई अपनी टमी को अंदर रखना चाह रहा है, कोई कैसे भी अपने अपर बॉडी लोअर बॉडी का बहुत सारा एक्सरसाइज कर रहा है। तो हर आदमी की एक इच्छा है कि उसकी बॉडी शेप में रहे। बट ये तो मसल बनाने वाली बात हुई, अभी तक बॉडी शेपिंग की बात हुई, लेकिन बॉडी को शेप में रखने का एक और मतलब है। मतलब ये है कि आपका वजन कितना, आप ओवरवेट हैं, ओबेज हैं, ओबेज के किस क्लास में हैं, तोंद बहुत ज्यादा निकली है, बहुत ज्यादा फैले हुए हैं, तो यदि आप ऐसे हैं तो उसको भी बॉडी शेप में ही रखा जाएगा, इजंट इट, कि आपकी बॉडी शेप कैसी है। Walking को ऐसा रेट किया गया है कि इसको बेस्ट माना गया है फैट बर्निंग के लिए। फैट डिपॉजिट यदि आपकी बॉडी में है और उसको यदि बर्न करना है, ऑल ओवर द बॉडी की बात हो रही है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ पेट पे, थाई पे, इधर उधर, कमर के नीचे, लव हैंडल्स, किसी चीज की बात करें आप, यदि आपके पास ऑल ओवर द बॉडी यदि डिपॉजिट्स हैं फैट के, तो उसको बर्न करने के लिए walking को नंबर वन रेट दिया गया है।
इसके अलावा walking जो है आपके न्यूरोमस्कुलर सिस्टम को टोन अप करता है और साथ ही आपके स्ट्रेंथ को बढ़ाता है। स्ट्रेंथ बढ़ता है जब जो आप gym में एक्चुअली करते हैं दोनों एक साथ, तब स्ट्रेंथ भी बढ़ता है। तो ये वाली चीज walking आपको दे सकता है। और बॉडी का जो आ, क्या बोलते हैं, जो जो फ्लेक्सिबिलिटी है, जो लचीलापन है, उसको ये बढ़ाता है और स्ट्रेंथ तो गेन कराता ही है। तो walking इंप्रूव करता है आपके ओवरऑल बॉडी के फ्लेक्सिबिलिटी को, उसके स्ट्रेंथ गेनिंग कैपेसिटी को, और इस हिसाब से आपकी बॉडी ज्यादा फिट एंड फाइन रहती है एंड आपकी बॉडी शेप में रहती है। फ्लैटर टमी की आप बात करें, आप अपने ट्रिमर थाइज की बात करें, इन सब चीज में ये walking आपके लिए बेहतरीन काम करेगा। तीस मिनट की यदि बात की जाए, सिर्फ आधा घंटा रोज यदि आप walking करते हैं तो वो आपके ब्लड लिपिड का जो है स्तर को बेहतर करता है, मतलब लिपिड health जिसको आप कहते हैं उसको वो बेहतर करता है, इन्फ्लेमेशन मार्कर्स को कंट्रोल में लाता है और इस तरीके से आपका जो हार्ट health है, जो लिपिड health है, उस पर बढ़िया सा असर पड़ता है। Walking आपके क्रोनिक पेन को भी बेहतर कर सकता है, आपके नी को बेहतर कर सकता है। यदि नी में किसी तरीके का आपको एजिंग होने पे पेन होने जा रहा है या ऑस्टियोआर्थराइटिस होने जा रहा है या घुटने में किसी तरीके का फ्लूइड सूखने जा रहा है या कार्टिलेज घिसने जा रहा है, इस तरीके की चीजों में भी आपके इसका लेना देना है। और आप यदि मोटर फंक्शन की बात करें, आप अपने मेमोरी सिस्टम की बात करें और आप अपने कॉग्निटिव health की बात करें, तो ये सारा चीज आपके क्वालिटी ऑफ लाइफ को डिसाइड करता है और walking का इन सबसे संबंध है। जो बढ़िया वॉकर है, रेगुलर वॉक करता है, उसका मोटर सिस्टम परफेक्ट रहता है, उसका कॉग्निटिव health प्रॉपर रहता है, उसकी मेमोरी, उसका बाकी सब चीज भी ज्यादा बेहतर रहने की संभावना रहती है। तो ये आपके हार्ट अटैक के रिस्क को लोअर करता है, आपके स्ट्रोक के रिस्क को लोअर करता है और हार्ट के फेलियर को 31% कम करता है, 31%। तो इतना सारा कुछ यदि करता है तो walking हमेशा से बेहतर माना जाएगा। अब हाइपरटेंशन और डायबिटीज को भी वॉक जो है अच्छा खासा नियंत्रित रखता है। और इसीलिए यदि आपको हाइपरटेंशन है भी, बहुत सारे लोग आप जानते होंगे, हमारे पहचान के, हमारे घर में बहुत सारे लोग होते हैं जो हाइपरटेंशन से हैं और इससे हैं, लेकिन उनका हाइपरटेंशन कहीं कोई उनको तकलीफ नहीं देता, जस्ट दैट कि he was diagnosed, that's all. बाकी कभी उसको तकलीफ नहीं देता, कोई दवा नहीं लेते। क्यों? क्योंकि वो रेगुलर वॉकर हैं। सेम वे डायबिटिक की बात करें, बहुत सारे लोगों को डायबिटीज है और आपको बहुत सारे लोग ऐसे मॉर्निंग वॉक में आपको मिल जाएंगे जो डायबिटिक हैं और walking करते हैं और किसी तरीके का कोई मेडिसिन नहीं लेते, they are perfectly maintained, managed. Why? Because इसका डायबिटीज और हाइपरटेंशन पे बढ़िया काम है। अब ये तो जो रोगी हैं उनकी बात कर रहा था, लेकिन मैंने लाल से जो स्क्रीन पे लिखा है रेड फॉन्ट से, उसको पढ़िए। हाउ walking protects from, मैं बचाव की बात कर रहा हूं, मैं प्रिवेंशन की बात कर रहा हूं कि आपको हाइपरटेंशन ना हो, आपको डायबिटीज ना हो। और ये बड़ी बात है क्योंकि आज ऑलमोस्ट हर दस में से एक आदमी डायबिटिक है और आधे लोगों को पता ही नहीं है कि वो डायबिटिक है। भारत सरकार के आंकड़े के हिसाब से हर तीन में से एक आदमी को हाइपरटेंशन है, हाई ब्लड प्रेशर है, और उसको पता नहीं है कि उसको हाई ब्लड प्रेशर है। बहुत सारे लोगों को मालूम ही नहीं है कि उसको डायबिटीज है और ब्लड प्रेशर है। तो इसलिए walking यहाँ पे बहुत ज्यादा प्रभावी और अच्छा एक चीज बन जाता है कि walking one of the easiest activity माना गया है टू स्टार्ट विथ। यदि शुरू करना है तो कोई भी एक्सरसाइज शुरू करने जाएं तो उसके लिए कुछ तो तैयारी करनी पड़ेगी। कोई योगा करना है, कोई gym का कोई चीज करना है, इवन जुम्बा वगैरह भी करना है, तो आपको कुछ तो शुरू करना पड़ेगा। यहाँ पे आप सिंपल स्टार्ट हो सकते हैं। और डायबिटिक यदि हैं तो उनको भी किसी तरीके की कोई तैयारी नहीं करनी है, तो सिंपली स्टार्ट हो सकते हैं। बहुत ज्यादा क्रिटिकल केस में है तो फुट में यदि कोई तकलीफ है तो प्रॉपर फुटवियर होना चाहिए जो डायबिटिक फुट कवर करता हो, उतनी बात है, बाकी आप walking कर सकते हैं। Walking यदि ब्रिस्क पेस पे किया जाए, ब्रिस्क walking कहते हैं ना, ब्रिस्क पेस पे यदि walking किया जाए या मॉडर्न मॉडरेट इंटेंसिटी पे किया जाए तो ये जो है एरोबिक एक्सरसाइज का काम करेगा। थोड़ी देर पहले हम स्लाइड पे समझ रहे थे कि एरोबिक के सारे फायदे देता है। तो जब आप एरोबिक एक्टिविटी करते हैं, मैं एरोबिक का चर्चा फिर से इसलिए कर रहा हूं कि जब आप एरोबिक एक्टिविटी करते हैं ओवर टाइम, मतलब एक बार करके छोड़ नहीं दिया, यदि रेगुलरली आप एरोबिक एक्टिविटी करते हैं तो आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल नीचे जाता है। ये साइंस है। यदि आप एरोबिक एक्टिविटी करते हैं तो आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल नीचे जाता है। और इसीलिए जब आप आठ हजार कदम चलते हैं, दस हजार कदम चलते हैं, पांच हजार कदम चलते हैं, रोज रेगुलरली चलते रहते हैं और ऐसा करते हैं, तो आपके टाइप टू डायबिटीज होने का रिस्क जो है वो कम हो जाता है। आपके प्री डायबिटिक यदि हैं तो रिवर्स होता है, यदि प्री डायबिटिक नहीं है तो प्री डायबिटिक होने का रिस्क भी कम हो जाता है। And if you have trouble in walking thirty minutes at a time, आप बोले कि नहीं नहीं तीस मिनट भी मैं नहीं चल सकता एक साथ, कोई रीजन से हो सकता है आपके फुट में कोई हो तकलीफ हो, इधर हो, समय का कोई बात हो, तो यदि आप तीस मिनट भी एक साथ नहीं चल सकते तो इसका भी तोड़ है कि उसको जो है छोटे छोटे टुकड़े में बांट दीजिए, स्मॉलर अमाउंट्स में तोड़िए, और थ्रू आउट द डे आप दस दस मिनट तीन बार कर लीजिए, चार बार कर लीजिए, और ये पॉसिबल है। दस मिनट आपने सुबह में कर लिया, दस मिनट आपने कभी कर लिया, कभी आफ्टरनून में कर लिया, फिर इवनिंग में कर लिया, तो ये दस दस मिनट के टुकड़े में भी ये पूरा कवर हो जाएगा।
अब सवाल आता है कि how much should you walk. ये तो सारे walking के फायदे हैं और बढ़िया बात है, बट कितना? कोई कहता है दस हजार कदम, कोई कहता है पंद्रह हजार कदम, कोई कहता है नहीं कम इतना भी काफी है, कोई कहता है उतना भी काफी है। कितना? How much? एक लाइन में बताऊंगा कि walking is the most natural and basic act. इस बात को हम पहले स्लाइड में समझे थे। और यदि ये natural और बेसिक एक्ट है किसी भी ह्यूमन बीइंग का, तो ये एफर्टलेस है, इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। इसीलिए जो आंसर है इस सवाल का कि how much steps you should take, कितना walking करना चाहिए, तो आंसर है कि आप जो है walk as much as your body permits. आपकी बॉडी जितना परमिट करती है उतना walk करें, और बॉडी आपको खुद ही बता देगी, बिकॉज बॉडी आपको सिग्नल देता है, आपको बताएगा कि आप बहुत थक गए हो, अभी नहीं, अभी थोड़ी देर के बाद। तो वही मैंने कहा कि यदि बॉडी सिग्नल दे रहा है, तीस मिनट एक साथ नहीं कर पा रहे हैं, दस मिनट करें, फिर दस मिनट करें, फिर दस मिनट करें, सुबह में करें, दोपहर में करें, दो आफ्टरनून में करें, शाम में करें, फिर लेट इवनिंग में करें। तो कहने का मतलब कि बॉडी खुद ही आपको बताएगा। लेकिन यदि आप रिपीटेटिव कर रहे हैं वीक आफ्टर वीक, तो ये दस मिनट अपने आप बढ़ के पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट बढ़ के बीस मिनट और बीस मिनट आधा घंटा अपने आप हो जाएगा। तो आधा आधा घंटा भी तीन बार कर सकते हैं, दो बार कर सकते हैं, तो समथिंग वो धीरे धीरे चेंज हो सकता है। लेकिन यदि किसी चीज की बात करें, जैसा मैंने कहा कि as much as your body permits, यदि परमिट की बात है तो आपने कर लिया, फेयर, बट बेंचमार्क क्या है? जैसे किसी विद्यार्थी को कहा जाए, स्टूडेंट को, कि पढ़ो जितना पढ़ सकते हो, लेकिन बेंचमार्क क्या है? कितना पढ़ोगे तो कितना मार्क्स आएगा, कितना मार्क्स लाना चाहिए, उसी हिसाब से यदि बात की जाए तो बेंचमार्क हर चीज का होता है। तो walking का बेंचमार्क क्या है? तो walking के बेंचमार्क के लिए डब्ल्यू एच ओ को सीधा रेफर किया जाए, वर्ल्ड health ऑर्गेनाइजेशन को, जो सबसे ज्यादा ऑथेंटिक होगा। तो डब्ल्यू एच ओ रिकमेंड करता है आठ हजार स्टेप प्रतिदिन, परफेक्ट बैलेंस रखने के लिए healthy माइंड healthy बॉडी को। तो आठ हजार कदम का मतलब कितना होता है? आप सब लोग आजकल fitness बैंड पहनते हैं और आप सबके पास डेटा होता है। नहीं भी पहनते हैं बैंड तो कोई भी फोन आप रखते हैं, गूगल स्टेप्स है उसके अंदर। आपके किसी भी फोन में हर जगह पे कहीं ना कहीं health ऐप है और वो आपके स्टेप्स को ट्रैक कर रहा है। तो वो बता रहा है कि आपका जो है healthy स्टेप्स है, सॉरी स्टेप्स कितना हुआ है। तो जब आप स्टेप की बात करें तो आठ हजार कदम मतलब कितना? फ्रैंकली स्पीकिंग यदि आप अच्छे स्पीड में चलते हैं तो आठ हजार कदम का मतलब हुआ आपका एक घंटे का walk, क्योंकि आप टिपिकली दो हजार कदम जो है आप जो है पंद्रह मिनट में, दस से पंद्रह मिनट में पूरा करते हैं, पंद्रह मिनट में पूरा करते हैं। और आप यदि इस हिसाब से एक घंटा चल रहे हैं तो आठ हजार कदम हुआ। तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं और आप इसको देख सकते हैं।
बट यदि मान लीजिए एक मिनट के लिए कि आपका ये पूरा नहीं होता है, डब्ल्यू एच ओ का 8000 आप नहीं कर सकते और आपका 7500 होता है, तो आप उसके लिए बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि उसका उल्टा रिवर्स लेते हैं। डॉक्टर्स की बात करते हैं, जो हमारे नॉलेजेबल डॉक्टर्स हैं, जो हमें प्रिस्क्राइब करते हैं, जो लिखते हैं। आप जिन डॉक्टरों को मिलते हैं, डॉक्टर्स जब बताते हैं तो डॉक्टर्स एक कैलकुलेशन बताते हैं सिंपल सा, और वो कैलकुलेशन डॉक्टरों का होता है कि कम से कम 150 मिनट प्रति हफ्ता, हर सप्ताह में 150 मिनट आपको जो है प्रॉपर walking करना चाहिए। और ये सिंपल है, इससे ज्यादा कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं है। तो कम से कम आप ये हो गए और आपने 8000 कदम का बेंचमार्क भी है। फिर आपकी यदि बॉडी परमिट करती है, आपका समय परमिट करता है, तो आप 10,000, 12,000 कुछ भी कर सकते हैं। करेक्ट वे क्या है? Walking का समय हुआ, walking कितना करना है वो हुआ, लेकिन करेक्ट वे क्या है? तो करेक्ट वे के लिए एक ही लाइन मैंने आपके सामने लिखा है और उस लाइन को एक्सप्लेन कर देता हूं। वो लाइन ये है कि maintain a steady heel to toe gait. Gait का मतलब होता है कि कोई भी ह्यूमन, कोई भी प्राणी के चलने का तरीका। तो आप जो है steady heel to toe gait maintain करें। हील टू टो गेट का मतलब कदम रखा, ये हील है आपका, एड़ी है, टो मतलब ये आपका पंजा है। तो ये जो हील टू टो, आप पहले हील रखें फिर स्लिड करके आप टो की तरफ जाएं। तो ये जो है, और उसको स्टीडी ये प्रोसेस को फॉलो करें। इसका मतलब ये हुआ कि strike your ground with heel at first, उसके बाद then rolling through your heel to your toe, and then you can walk there. Avoid flat step. यदि आपने पूरे एड़ी और इसको पंजे को एक साथ फ्लैट रखा तो उसको अवॉइड करें, और इसको भी अवॉइड करें कि आप जो है सीधा टो के बल पंजे पे चलने की बात करें या पहले पंजा डालें, उसको भी ना करें। एड़ी रखा, उसमें आगे बढ़े और आगे बढ़े, और हर बार bring the back leg forward to strike the अगला वाला स्टेप, और सेम स्टेप में यदि चलें तो ये तो एक हुआ। और भी कुछ टिप्स जो फॉलो करने चाहिए, यदि आप ऑलरेडी बेहतर चलते हैं, करेक्ट चलते हैं तो परफेक्ट है, खाली टैली करके देख लीजिए। तो ये तो कदम रखने की बात हुई। दूसरा हुआ कि ये जो कदम रखे जाएं वो आपके सामने रखे जाएं। कुछ लोग कदम इधर थोड़ा सा तिरछा रखते हैं, वो नहीं रखना चाहिए। तो this is second one. The third one जो करेक्ट वे के लिए बताया जाता है वो ये है कि स्टैंड टॉल। अब बोलेंगे कि हम तो जितने लंबे हैं उतने ही लंबे होंगे। हम स्टैंड टॉल का क्या मतलब? स्टैंड टॉल का मतलब हुआ मैं अभी कंप्यूटर पे यदि काम कर रहा हूं तो मैं ऐसे हूं, और मैं यदि ऐसे हूं तो ऐसे हूं, तो मेरा कंधा जो झुक रहा है, उठ रहा है, ये मेरे कमर से कनेक्टेड है। तो जब कमर के पास आप अंगूठा रख दें अपने मेरुदंड पे, कमर के लोअर इस पे, और अपने बाकी फिंगर्स को आप अपने यदि हिप की तरफ रखने की कोशिश करें और फिर आप ये पोजीशन करके देखें तो आपको पता चलेगा कि ये जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस इतना बढ़ जा रही है, इतना घट जा रही है, खाली आपके ऐसे होने से और ऐसे होने से। झुकने से ये डिस्टेंस बढ़ जा रही है, घट जा रही है। तो स्टैंड टॉल का मतलब कि डिस्टेंस को बढ़ा के रखिए, मतलब आप सीधा रहिए। तो stand tall while you are walking. Walking करते समय आप इधर ना रहें, इधर ना रहें, सीधा रहें। एक हुआ, दैट मीन्स अपनी रीढ़ को सीधा रखें, कंधे को सीधा रखें। दूसरी चीज है आईज अप। आईज अप का मतलब हुआ कि आप नीचे देख के, अपनी फीट को देख के, अपने जूतों को देख के चलने की आदत ना रखें, एकदम बगल में ना देखें, आप सामने देखें, कम से कम 10 फीट का डिस्टेंस रखें, गेज रखें। आप सब लोग गाड़ी चलाते होंगे और गाड़ी में डिपर होता है लाइट वाली, तो जब आप डिपर डालते हैं तो एक लाइट एकदम बीम आगे देता है, एक आपके रोड पे आता है नीचे। तो आप अप वाली मॉडल में रहें, मतलब आप एकदम सामने 8-10 फीट देखें। और उसके बाद भी ज्ञानेंद्रिय जो है, आंख एक सबसे पावरफुल ज्ञानेंद्रिय है, और वो जो है आपको बराबर वो आपके पैर के पास क्या हो रहा है उसको वो नजर रखता है। इट्स लाइक आप जब ड्राइव कर रहे होते हैं तो आप दूर भी देख रहे होते हैं, नजदीक भी देख रहे होते हैं, तो उस तरीके से वो माइंड अपने को कैलकुलेट कर रहा होता है। लेकिन आप मेनली यदि दूर देखें तो पोस्चर भी सीधा रहेगा और आपकी आंख भी जो है सामने देखेगी। कंधे की बात करते हैं पोस्चर के लिए, करेक्ट वे ऑफ walking के लिए, कि आपका जो कंधा है उसको डाउन नहीं होना चाहिए, उसको रिलैक्स्ड रहना चाहिए। तो कंधे को सीधा भी रखें और रिलैक्स्ड भी रखें। तो इसका तरीका क्या है? तो सिंपल सा तरीका है कि रोल कीजिए, रोल योर शोल्डर्स, मतलब रोल का मतलब हमने इसको घुमाया, कंधे को घुमा दिया, तो रोल योर शोल्डर्स, बैक में रोल करें, फ्रंट में रोल करें एंड देन डाउन करें, और उसके बाद फिर इसको अप करें। तो कहने का मतलब कि जब आपने पुल अप किया तो आपने रोल करके फिर पुल अप कर लिया, तो अब ये क्लियर है कि ये पुल्ड अप है। अपने कानों की तरफ पुल अप करके रखिए, लेकिन ज्यादा मत खींच लीजिए। और उसके बाद if this is your natural pose, फिर इस पोज पे यदि आप चलते हैं तो ये हुआ। और एक जो लास्ट इसके लिए करेक्ट वे का जो तरीका है वो है स्लीप, जो मोड नहीं होना चाहिए। आपका जो स्टेप होना चाहिए वो सीधा रखा जाना चाहिए और बहुत हेवी नहीं रखा जाना चाहिए। कुछ लोग कहीं ना कहीं पे पैर को घस लेते हैं थोड़ा सा, now that is not, sleep नहीं करना है। तो उसको कैसे पता करेंगे? तो किसी का चप्पल जूते से आपको पता चल जाएगा। बहुत लोगों का शू आप देखेंगे तो उसका एड़ी बार बार घिस जाता है। कुछ लोगों का चप्पल देखेंगे तो वो कोई एक खास पोर्शन पे घिसता है, वो इसलिए घिसता है कि वहां पे थोड़ी सी वो घिसने वाली बात होती है जो कि दिखाई नहीं पड़ती है, लेकिन वो रहता है थोड़ा सा, तो वो फ्लॉ है आपके walking में, उसको यदि आपने चेंज किया तो वो एक बात हो गई। अब कदम रखना कैसे है इसकी बात करें तो हेवी तरीके से नहीं रखना है, स्टेप वेरी लाइटली।
लाइटली का मतलब क्या हुआ कि डू नॉट, पहले तो लाइटली को बनाने के लिए एक आपको स्टेप लेना पड़ेगा कि do not take long steps. पता चला कि कदम इतना ले सकते हैं और आपने इतना बड़ा बड़ा कदम लेना शुरू किया है। कुछ लोग बहुत बड़ा बड़ा कदम लेते हैं, तो जब बड़ा बड़ा कदम लेते हैं तो इंपैक्ट ज्यादा पड़ता है, उससे फायदा तो होगा, हाई इंपैक्ट एक्सरसाइज हो सकता है शायद, लेकिन नुकसान ज्यादा होगा। नुकसान क्या क्या होगा? तो नुकसान ये होगा कि वो आपके जॉइंट्स पे इंपैक्ट मार रहा है। अभी आप तीस साल के, चालीस साल के, पचास साल के हैं, जब आप उससे ऊपर के एज में जाएंगे तो ये इंपैक्ट अपना इंपैक्ट दिखाना शुरू कर देगा आपको। आपकी पूरी बॉडी जॉइंट्स से बनी हुई है, पूरी बॉडीज में कार्टिलेज लगे हुए हैं, तो हर चीजों का स्वास्थ्य है और हर चीजों का चीज है। किसी चीज को मिसयूज करेंगे तो फिर उसका प्रॉब्लम होगा। जैसे आपकी गाड़ी पे यदि कैपेसिटी है कि आप जो है तीन सौ किलो पाँच सौ किलो गाड़ी का कैपेसिटी ले सकते हैं और आपने गाड़ी को लोड कर दिया बहुत ज्यादा, तो गाड़ी का जो शॉक एब्जॉर्बर है, गाड़ी के जो टायर हैं, वो सारे के सारे ज्यादा डैमेज होंगे। तो ये घुटने और घुटने के अंदर का फ्लूइड, ये सब उसी तरीके के टायर, शॉक एब्जॉर्बर जैसी चीजें हैं। यदि लोडिंग ज्यादा हो जाएगी तो प्रॉब्लम होगी, और आप यदि ज्यादा इंपैक्ट से रखेंगे, ज्यादा बड़ा बड़ा कदम रखेंगे तो इंपैक्ट ज्यादा पड़ेगा। अब ये तो सिर्फ रखने से हो रहा है। अब यदि आपकी वजन भी बहुत ज्यादा बढ़ गई है, आप यदि ओबेस हैं या ओवरवेट हैं, तो गाड़ी लोडेड भी ज्यादा है और गाड़ी चल भी रही है पथरीली जगह पे, खड्डे वाली जगह पे, तो शॉक एब्जॉर्बर का टूटना तय है। शॉक एब्जॉर्बर संजोग से बदला जा सकता है गाड़ी का, लेकिन ये जो शरीर मैग्निफिसेंट मशीन जो भगवान ने आपको दी है उसको बदला नहीं जा सकता, तो उसको फिर झेलना पड़ेगा। इसलिए walking जितना बढ़िया है, walking का यदि करेक्ट वे नहीं हो, और ये करेक्ट वे कोई सीख के नहीं आता, बाय डिफॉल्ट कोई रॉन्ग वे पकड़ लेता है और उसको पता नहीं चलता। तो इसलिए मैंने कुछ चेकलिस्ट दिया कि कहीं इस सेशन के इस चेकलिस्ट से आपको फायदा हो। आगे बढ़ते हैं और अगला जो पॉइंट मैं लेना चाहता हूं वो ये कि कब वॉक करें। ये एक बड़ा सब्जेक्ट है और इसमें काफी भ्रांतियां हैं, काफी एक्सपर्ट लोग हैं। आज यूट्यूब का जमाना है, सोशल मीडिया में एक्सपर्ट्स हैं, तो हर आदमी एक्सपर्ट है और एक्सपर्ट कोई ना कोई राय अपना देता रहता है, डॉक्टर से तो कोई पूछता ही नहीं है। तो जो वॉक कब करना चाहिए इसकी बात की जाए तो सबसे पहले तो सुबह सुबह जो walking है वो सबसे बढ़िया walking का समय है। The best time of walking is in morning. क्यों? क्योंकि ब्लड शुगर लेवल अपने लोएस्ट पे होता है इन मॉर्निंग आवर्स, और उस समय यदि आप walking करते हैं तो ये फायदा मिलता है। मॉर्निंग वॉक एक और चीज करता है, वो जो है जीन प्रोग्राम को इनिशिएट करता है आपके मसल सेल्स के अंदर। और जब आपके मसल सेल्स के अंदर जीन प्रोग्राम इनिशिएट होता है तो ये जो है आपके, अ, मसल सेल्स को बेटर कैपेबल बना देता है मेटाबॉलिक फंक्शन के लिए। मेटाबॉलिक किस बात का? तो मेटाबोलाइज करता है वो शुगर को, मेटाबोलाइज करता है फैट को, और इनकी जो प्रक्रिया है उसको बेहतर बना देता है walking यदि आप कर रहे हैं तो। तो morning walk increases your energy level इसी वजह से, क्योंकि वो आपके मसल सेल्स में जो शुगर का मेटाबॉलिज्म है या फिर जो आपके फैट का मेटाबॉलिज्म है, इसको बूस्ट कर देता है और आपकी एनर्जी लेवल पंप अप लगती है, आपको अच्छा लगता है, आप एनर्जेटिक महसूस करते हैं क्योंकि सब कुछ अंदर बढ़िया हो रहा होता है। अगेन यदि आप शाम के वॉक की बात करें तो evening hours around five to seven, four to seven, depending on आपके शहर में कितने बजे सूर्यास्त होता है, कितने बजे धूप कम होता है, वो एक बढ़िया स्लॉट है जहां पे आप वॉक कर सकते हैं। तो ये दो टाइम हुआ, मॉर्निंग का और इवनिंग का। इसके अलावा आफ्टरनून में भी करते हैं, वहां पे भी करते हैं, आपके डिपेंडिंग आप अपने अपने हिसाब से कर सकते हैं। बट बहुत लोग लेट इवनिंग में, नाइट में देखेंगे आप कहीं ड्राइव कर रहे हैं और कोई gym है बहुत बड़ी सी, तो आपको कांच से सारे लोग जो है ट्रेडमिल पे काम करते हुए दिखेंगे। Now that is not the right time. That is a wrong time to walk and that too high impact walk उतने देर तक। उससे फायदे के बजाय नुकसान हो सकता है, ऐसा साइंस कहता है। तो इसलिए ये जो है फैशन फैड के हिसाब से, आपके शेड्यूल के हिसाब से, आपके लाइफस्टाइल के हिसाब से, आपके शौक के हिसाब से यदि आप वैसा कर रहे हैं तो वो शायद फायदे के बजाय नुकसान आपको ज्यादा करेगा। पोल्यूशन लेवल जो होता है वो मॉर्निंग आवर्स में सनराइज के पहले और सनसेट के बाद ज्यादा होता है। इसलिए संभव हो तो मॉर्निंग में सनराइज के पहले वॉक को ना जाएं, सनराइज पे वॉक को जाएं और उस समय से लेके जब आपकी धूप चढ़ने लगे या जब आपको ब-, जो है पसीने आने लगे या धूप अच्छा ना लगने लगे तब तक के लिए ठीक है। थोड़ा यदि आपने, अ, वो रखा हुआ है, क्या बोलते हैं उसको, अ, सन का भी साथ साथ समा-, समावेश रखा हुआ है, सनराइज के बाद गए हैं तो आपको विटामिन डी फ्री में मिल रहा है, जिसको सनशाइन विटामिन, फ्री विटामिन कहते हैं। सो दैट्स समथिंग। तो ये हुआ। एक और चीज है walking के बारे में कि आप जो है bare फुट walking यदि करते हैं, और bare फुट walking में यदि आप घास पे चलते हैं तो ये ज्यादा ज्यादा इफेक्ट देने वाली चीज हो जाती है। खाली पैर आप वैसे भी चल सकते हैं, खाली पैर जब चलते हैं तो चूंकि पैर खुला होता है तो अंगूठे का, इसका, उसका, सबका रखने का तरीका, सबका जो तरीका है उसका एक फल मिलता है। दूसरा, आपको अर्थिंग मिलती है, धरती से आप सीधा सीधा कनेक्ट होते हैं, मिट्टी से कनेक्ट होते हैं, और जब मिट्टी से कनेक्ट होते हैं तो अर्थ का ये जो कनेक्शन है, डायरेक्ट कनेक्शन बेयरफुट में जब मिलता है तो ये आपके ब्लड सेल्स में बहुत दो तरह का काम करता है। सबसे पहले तो ये रिडक्शन करता है व्हाइट ब्लड सेल का, ला जो सफेद रक्त कण है उनका रिडक्शन करता है और रेड ब्लड सेल्स को, लाल रक्त कण को बढ़ाता है। अब ये प्रक्रिया होने से क्या होती है, तो इट मेक्स बेटर इम्यूनिटी, आपके इम्यूनिटी को सीधे सीधे बूस्ट करता है। बेयरफुट walking आपके एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा को बढ़ाता है, फ्री रेडिकल्स को स्टॉप करने का काम करता है। ये जो है इन्फ्लेमेशन को कम करता है और आपकी स्लीप की क्वालिटी को बढ़ाता है। And if you are lucky कि आपके पास खुद का लॉन है या खुद का आ, आ, क्या बोलते हैं कैंपस है जहां पे आपके पास घास लगा हुआ है या सेफ क्लीन लैंड है जहां पे आप पैदल चल सकते हैं, आप शहरी जिंदगी में नहीं है जहां कोई फ्लैट में रहते हैं और नहीं है, बट यदि आप फ्लैट में भी रहते हैं, शहरी जिंदगी में भी हैं, तो आसपास कहीं ना कहीं पे गार्डन होगा और उस गार्डन में भी ग्रास होगा, कोई ना कोई ऐसा जगह होगा। तो आप यदि चाहें तो इसको कहीं से भी फॉलो कर सकते हैं। If there is a will there is a way. तो walking barefoot on grass के ये सब फायदे हुए। Walking barefoot on grass का एक और फायदा है जो सीधे सीधे आपके आंखों से कनेक्टेड है, आपके आंखों के रोशनी से कनेक्टेड है, आपके आंखों की लाइट और लाइफ से कनेक्टेड है। और वो ये कि walking barefoot on grass helps stimulate the functioning of your certain organs, और उसमें आई सबसे टॉप पे आता है। वो क्यों? क्योंकि वो आई साइट को नेचुरली बेहतर करने लग जाता है। आपके आंख में यदि इशू है, आपके आंख से यदि आपकी दृष्टि थोड़ी कम हो रही है, आपकी आंख में किसी तरीके के इश्यूज दिख रहे हैं, आप इसको ट्राई करना शुरू करें, आपको चार से पांच वीक में रिजल्ट विजिबल तरीके से दिखना शुरू हो जाएगा। इतना ज्यादा असर करता है। ये कंप्लीटली साइंस बैक्ड फैक्ट्स हैं। ये जो कुछ रीजन इसलिए है कि there are points under your feet. जब आपकी जो जब आप कदम रखते हैं तो इसीलिए जब एड़ी पहले रखते हैं, पंजा लाते हैं, तो उसके रखने का भी तरीका ये पूरा का पूरा भगवान के द्वारा बनाया हुआ है। और जब आप उसकी पॉइंट्स की बात करें तो वो सारे के सारे रिफ्लेक्सोलॉजी यदि आप जानते हो तो वो सारे के सारे वो जो है आपने अपने सिस्टम से कनेक्टेड है। तो जब आप ऐसा करते हैं रिफ्लेक्सोलॉजी के हिसाब से, ये सारे के सारे प्रेशर वहां वहां पे अप्लाई होते हैं उन पॉइंट्स पे जो आंख को एनर्जाइज करते हैं, और इसीलिए आंखों की व्याधियां कम होती हैं, रोशनी बढ़ता है। और ये जो है सबसे बड़ा जो काम करता है आज के डिजिटल एज में, उसकी जरूरत है कि आंखों को रिलैक्स करता है, आंखों को मॉइस्चराइज करता है, शांत करता है, क्योंकि हम डिजिटल आई में रहते हैं और उस पर ज्यादा स्ट्रेन आया हुआ रहता है। Walking barefoot on grass के साथ कुछ और अमेजिंग इफेक्ट्स हैं, और वो आपके ब्रेन पे, माइंड पे है, आपके मन पे है, और वो है कि वो आपको डी स्ट्रेस करने में मदद करता है। क्या करता है ये? तो ये सबसे पहले तो साइंस का एक डेटा है, वो डेटा ये कहता है कि ये आपके स्ट्रेस लेवल को 52% कम कर देता है।
52% आपके स्ट्रेस लेवल को कम कर देता है when you walk barefoot on grass. क्यों? क्योंकि आपका जो एंडोर्फिन का लेवल है, जिसको हैप्पी हार्मोन्स आप कहते हैं आपकी बॉडी में, उसको ये बढ़ा देता है और आपके आपको डी स्ट्रेस करने में मदद करता है। आगे आगे बढ़ते हैं और अब जो मैं आपको क्विकली बताने जा रहा हूं वो है पांच सरप्राइजिंग बेनिफिट ऑफ walking. अभी तक हम बहुत सारे इसके अनगिनत फायदे गिन रहे थे, लेकिन पांच सरप्राइजिंग बेनिफिट जो शायद ज्यादा लोगों को पता नहीं होता है वो बताते हैं एक एक करके। सबसे पहला तो ये कि walking counteracts the effect of weight promoting gene. आपके पास एक वेट प्रमोटिंग जीन होता है और वो एक्चुअली आपके बॉडी वेट को डिसाइड करता है। कोई आदमी बहुत कम खा रहा है, ये कर रहा है, लेकिन वो वजन उसका बढ़ रहा है या वो थोड़ा सा ओबेस होने जा रहा है, तो उसकी वेट प्रमोटिंग जीन है और उस जीन को ये walking काउंटर एक्ट करता है, उसको कंट्रोल करता है। तो जब आप ब्रिस्क वॉक लेते हैं अपने डेली रूटीन में, तो ऐसा कहा जाता है कि एक घंटा यदि आप रोज चलते हैं तो ये आपके उस जीन वाले इफेक्ट को 50% कम कर देता है, आधा से ज्यादा कम कर देता है। दूसरा, walking boost your immune function, क्योंकि ये फ्री रेडिकल वाली बात करता है, ये आपको जो है सीधा सीधा ब्लड फ्लो बढ़ा देता है, ये आपके स्ट्रेस को कम कर देता है, आपके इन्फ्लेमेशन को कम कर देता है, आपका एंटीबॉडीज को स्ट्रेंथन कर देता है, तो इम्यूनिटी तो बूस्ट होना है, तो इम्यूनिटी फंक्शन आपका बढ़ जाता है। And even if you get sick, यदि आप रेगुलर वॉकर हैं और यदि आप बीमार पड़ जाते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि आप जो है शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए बीमार पड़ते हैं, पांच छह दिन नहीं पड़ के कुछ घंटों के लिए, कुछ एक दिन के लिए बीमार पड़ते हैं। अच्छा, दूसरी चीज, जब बीमार पड़ते हैं तो जो सिम्टम्स होते हैं, लक्षण होते हैं, वो बड़े माइल्ड होते हैं। क्यों? क्योंकि आप वॉकर हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इम्यून फंक्शन आपका ऑलरेडी स्ट्रांग है because of walking. Walking reduces the risk of developing breast cancer, ये एक सरप्राइजिंग फैक्ट है। और साइंस ये कहता है कि आपका सिर्फ ब्रेस्ट कैंसर नहीं, किसी भी तरीके के कैंसर को ये जो है फॉर्मेट होने में जो है बाधा डालता है, और इसलिए ये walking इस तरीके से काम करता है। ये क्या करता है? तो walking regulates some hormones that contributes to the development of those, uh, uh, cancer cells. तो रिसर्च कंफर्म करता है कि walking ब्रेस्ट कैंसर को 14% तक कम करता है, ब्रेस्ट कैंसर के खतरे को कम करता है। And walking also provides protection, जिसको कहते हैं ना वुमेन को ब्रेस्ट कैंसर से और इन चीजों से, खासकर यदि वुमेन ओवरवेट है, खासकर यदि वुमेन इज यूजिंग, uh, कोई, uh, हार्मोनल सप्लीमेंट्स, तो उसमें चांसेस ज्यादा हो जाते हैं, और चांसेस ज्यादा हैं और यदि walking है तो शायद उसको काउंटरएक्ट कर सकते हैं। चौथा पॉइंट सरप्राइजिंग फैक्ट वाला कि walking can reduce your sweet craving. हर आदमी को मीठा खाने की इच्छा होती है, क्रेविंग होती है, शुगरी ड्रिंक लेने की इच्छा होती है। Do you know that walking can reduce your craving?
और आपकी वेराइटी ऑफ शुगरी स्नैक्स जो आप लेते हैं उसकी इच्छा कम हो सकती है और आप उससे बच सकते हैं। Walking can improve your mood and regulate your blood sugar more effectively. तो यदि क्रेविंग भी कम हो गया और उसको भी यदि आपने रेगुलेट कर लिया तो ये तो बहुत बढ़िया काम हो जाए। और इम्पैक्ट क्रेविंग का इस तरीके से हो सकता है कि खासकर ओवरवेट पीपल के लिए यदि बात की जाए, जिसका वजन ज्यादा है और जो बहुत ज्यादा गेन करके बैठा है, उसकी यदि क्रेविंग को कम कर दी जाए तो ये जो है शुगर क्रेविंग, तो ये जो है सुपर बेनिफिशियल उनके लिए हो सकता है। तो ये walking कर सकता है। और पांचवा और आखिरी, walking eases your joint pain. Joint pain एक बड़ी समस्या बनती जा रही है मॉडर्न एज में। पहले किसी किसी को जॉइंट पेन की बात होती थी, अभी देखिए यंग एज में सबको है और ज्यादातर लोगों को है। बहुत लोगों को आरए बढ़ने की वजह से है, बहुत लोगों को ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होने की वजह से है, क्योंकि हमारा खान पान, हमारा लाइफस्टाइल, हमारा रहन सहन वैसा हो गया। बट walking एक ऐसी चीज है जो अर्थराइटिस रिलेटेड पेन को रिड्यूस करता है। And if you walk five to six miles a week, then it can even prevent arthritis from forming at the first place. Arthritis होने ही नहीं देगा। और अर्थराइटिस आज के समय में बहुत ज्यादा पॉपुलर होता जा रहा है। Walking प्रोटेक्ट्स योर जॉइंट्स, एक लाइन का स्टेटमेंट है। कैसे प्रोटेक्ट करता है? तो ये लुब्रिकेट करता है, ये स्ट्रेंथन करता है आपके मसल्स को, जो कि उन जॉइंट्स को सपोर्ट देते हैं, खास करके नी या, या हिप, इसको जो है वो सपोर्ट करता है, जो सबसे ज्यादा प्रोन होते हैं जॉइंट के लिए। आगे बढ़ते हैं और अब आगे बात करते हैं पांच ways to incorporate walking in your daily routine. Daily routine में walking को कैसे ऐड करें, क्विकली फाइव टिप्स मैं देता हूं। पहला टिप है कि take one step at a time. कभी भी आप ये नहीं कहें कि हम जो है आठ हजार कदम चलेंगे या दस हजार कदम करने चलेंगे और कल ही से चलेंगे, यहीं पे प्रॉब्लम आ जाएगी। एक कदम, छोटा छोटा कदम लें, take it slow, achievable goal लें, स्लो जाएं, आज इतना करें, अगले वीक के लिए वो टारगेट रखें, उसके अगले वीक वो टारगेट रखें और फिर आप अपने टारगेट पे पहुंच जाएं। दूसरा, मेक अ शेड्यूल, अपने टाइम को ब्लॉक करें। आज हम सब व्यस्त हैं, आप भी व्यस्त हैं, सब लोग व्यस्त हैं। जब व्यस्त हैं तो हमने प्लान तो कर लिया, उस समय अच्छे मूड में थे, health के बारे में सोच रहे थे, लेकिन दूसरे दिन सुबह जब वॉक का टाइम आया तो वर्क आ गया साथ में, कोई अर्जेंट काम आ गया, कोई जल्दी जाने की बात आ गई, तो क्या हुआ, दोनों में तालमेल नहीं रहा। आपका एक पहलू, वन ऑफ योर एस्पेक्ट ने प्लान किया था, आप ही का एक दूसरा वर्जन ने उस समय कहा कि नहीं नहीं अभी ये ज्यादा जरूरी है, काम ज्यादा जरूरी है, वर्क ज्यादा जरूरी है, तो क्या हुआ, या मस्ती ज्यादा जरूरी है, तो वॉक रह गया। तो क्या हुआ कि आपको इसके लिए एक ही तरीका है कि शेड्यूल करें, अपने टाइम को ब्लॉक करें और अपने कैलेंडर को उसके हिसाब से मैनेज करें। तो यदि टाइम ब्लॉक दे दिया है तो फिर काम होगा। आपने ऑलरेडी कह दिया है कि मैं कल सुबह आपको मिलूंगा, तो अब कुछ काम भी आया तो आप कहते हैं कि नहीं उनका अपॉइंटमेंट ऑलरेडी है। तो उस हिसाब से जैसे आपने तय कर लिया कि नहीं आठ बजे वॉ वेलनेस में आप आएँगे, तो आप आए हैं, बहुत सारे काम आप छोड़ के आए हैं, तो उस हिसाब से एक टाइम ब्लॉक होता है, उस टाइम ब्लॉक के साथ आप काम कर सकते हैं। तीसरा जो टिप मैं दूँगा वो ये कि इन्वॉल्व फ्रेंड्स एंड फैमिली, अपने जो सबसे चहेते लोग हैं उनको इन्वॉल्व कीजिए। जब इन्वॉल्व करेंगे तो walking टूटेगा नहीं, उनके साथ आप रहेंगे, उनके साथ रहने के लिए रहेंगे और वॉक हो जाएगी। चौथा जो है वो make it attractive, make it doable, make it fun. James Clear का जो एटॉमिक हैबिट्स है उस बुक से ये सारांश आप ले सकते हैं, और वो तीन ही लाइन वहाँ पे कहते हैं, वो कहते हैं make make it attractive, make it doable, make it fun. Attractive बनाइए इसको, अच्छे जूते लीजिए, अच्छे ट्रैक शूट लीजिए, अच्छे तरीके लीजिए, अच्छा सा म्यूजिक सेट लीजिए, ताकि आपको अट्रैक्टिव लगे। अच्छी जगह पे जाइए और अपना टारगेट छोटा रखिए, डुएबल रखिए। ऐसा मत करिए कि एकदम आप जो है पहाड़ चढ़ जाएँगे, आप छोटा सा छोटा रखिए। आप एक दिन एक हजार कदम लीजिए, अगले हफ्ते में दो हजार कदम कीजिए, उसके अगले हफ्ते में तीन हजार कीजिए, ऐसे ऐसे बढ़ाइए। मेक it fun, painful नहीं होना चाहिए, बोरिंग नहीं होना चाहिए, it should be a fun activity. पांचवा जो है वो ये कि एड अकाउंटेबिलिटी, किसी ना किसी को इसमें अकाउंटेबिलिटी में ऐड कीजिए। आप कहिए कि आप भी, आप भी, आप भी, तो क्या होगा, अकाउंटेबिलिटी ग्रुप रहेगी तो आप अकाउंटेबल रहेंगे। आपकी मर्जी में आए कि आज नहीं जाते हैं तो ऐसा छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि अकाउंटेबिलिटी ग्रुप है, उसके साथ जाएँगे। उसके अलावा आपको जो है मेजर इट, एक पॉइंट ये है कि आप इसको मेजर करें। मेजर कैसे करेंगे आप? तो fitness बैंड से करें, स्लीप से करें, क्या बोलते हैं अपने गूगल स्टेप से करें, या इस तरह की चीजों से करें, या फिर आप अपने अंदाजे से करें। जैसे मान लीजिए कि पंद्रह मिनट में यदि आप दो हजार कदम चलते हैं, बीस मिनट में दो हजार कदम चलते हैं, अपना नाप लें, एवरेज पंद्रह मिनट में आप दो हजार कदम चलेंगे। तो यदि एवरेज पंद्रह मिनट में दो हजार कदम चलते हैं तो कोई बैंड पहना है, नहीं पहना है, गूगल स्टेप है नहीं है, आपने यदि एक घंटा चला उस स्पीड में तो आप जो है मेंटेन हो गए। तो ये हुआ five ways to incorporate walking. अब मैं अगला बताने जा रहा हूँ पाँच tip to ensure daily step. Incorporate तो आपने कर लिया कि walking अब रोज करना है, अब आपने तय किया कि भाई आठ हजार कदम करेंगे डब्ल्यू एच ओ वाला, तो कैसे सुनिश्चित करें कि आठ हजार कदम हो ही जाए? इसके लिए मैं क्विक पाँच टिप देने जा रहा हूँ। सबसे पहला टिप, एंड ये सारे टिप तब, तब भी काम करेंगे even if you are too busy, तो इसलिए ध्यान से सुने। सबसे पहला टिप, फोन कॉल। कौन ऐसा आदमी है आज की डेट में जो फोन पे नहीं रहता? घर में बैठा है तो भी फोन पे होता है, बिजनेस में है तो फोन में होता है, ऑफिस में है तो फोन में होता है, फोन में होते हैं, राइट। अब जब आप फोन में होते हैं तो जब जब आपका फोन बजे और आपको लगे कि इस व्यक्ति से थोड़ा लंबा बात करना है, तो आप उस समय खड़े हो जाएँ, सोफे से खड़े हो जाएँ, टेबल से खड़े हो जाएँ, जहाँ पे ऑफिस में है तो खड़े हो जाएँ और चल के बात करना शुरू करें। अपने ड्राइंग रूम में, अपने केबिन में, अपने कॉरिडोर में आप टहलना शुरू करें और फोन पे बात करें।
फोन पाँच दस मिनट का होगा, पाँच दस मिनट आपकी वॉक हो गई, फिर आप अपने काम में लग जाएं। फिर से जब फोन बजे और लगे कि नहीं थोड़ा लंबा बात करना है तो फिर से चलने लगे। तो फोन आए तो खड़े होके चलने लग जाएं। सबसे कारगर ट्रिक, ट्रिप, टिप है और इसको यदि आप फॉलो करें तो पांच दस हजार कदम तो ऐसे ही हो जाएंगे। पहला। दूसरा, वॉक द टॉक। बहुत लोगों के साथ आपकी मीटिंग होती है, टेबल पे कोई पेपर पे मीटिंग हो रही है तब तक ठीक है, लेकिन यदि ऐसे ही बातचीत वाली मीटिंग है तो हो सकता है तो आप उनके साथ वॉक द टॉक कर दें। बोले चलो एक राउंड लेके आ जाते हैं, कॉरिडोर का राउंड ले लें, ऑफिस का पूरा एक राउंड ले लें और बात कर लें अपने जूनियर्स के साथ, अपने सीनियर्स के साथ, आप इस तरीके के कलीग्स के साथ वॉक कर लें, तो वॉक द टॉक हो गया। आपके घर में भी कोई रिलेटिव्स आए हैं, फ्रेंड्स आए हैं, आप बैठ के गप्पे कर रहे हैं, आप हो सकता है तो बस वॉक करके वॉक द टॉक। तो दूसरा। तीसरा है पार्क फर्दर। गाड़ी जब आप पार्क करें, मोटरसाइकिल, कार, जो भी पार्क करें आप, वो थोड़ा दूर पार्क कर दें। जिस बिल्डिंग में आपको जाना था उससे थोड़ा आगे जाके पार्क करके आ जाएं, तो आपको दो फायदे होंगे, पार्किंग भी इजी मिल जाएगा। आप कभी भी देखिएगा, आप मॉल में जाते हैं, मॉल में जाते हैं तो मॉल जहां पे होता है वहां पे पार्किंग नहीं मिलती, वहीं पे पुलिस टो करते रहता है। लेकिन यदि आप थोड़ा दूर चले जाएं तो उधर खाली खाली पड़ी रहती है। यदि आप किसी दफ्तर में जाएं, वही सिचुएशन। किसी बैंक में आप जाते हैं थोड़ी देर के लिए, गाड़ी जहां पे छोड़ना होता है वहां देखिए सबसे ज्यादा गाड़ी लगी रहती है। थोड़ा आगे चले जाएं, दस पांच बिल्डिंग आगे खाली मिल जाएगा। तो आप पांच बिल्डिंग आगे चले जाएं, खाली की खाली भी मिल जाएगी, गाड़ी भी अच्छे से पार्क हो जाएगी, और आप वहां से चल के आ जाएं तो पार्क फर्दर, दूर जाके पार्क करें। चौथी बात जो है वो है टेक स्टेयर केस, लिफ्ट के बजाय सीढ़ियों का इस्तेमाल करें। यदि दो तीन फ्लोर है तो, अब, अब दस फ्लोर है तो सीधा सीढ़ी मत चढ़ने लग जाए अक्षय कुमार की तरह, लेकिन यदि दो तीन फ्लोर है तो आप सीढ़ी का इस्तेमाल ज्यादा कर लें, और यदि पांच छह सात फ्लोर भी है तो एक दो बार कभी एक बार उतरने चढ़ने के लिए इस्तेमाल कर लें दिन में, तो बहुत बढ़िया। और पांचवा जो टिप है वो ये कि take walking breaks at work, walking break work में लीजिए। दैट मीन्स आप जो है बीच बीच में ब्रेक ले लें और walking का ब्रेक लें, मतलब आप निकल गए वॉक करने के लिए और कहीं गए नहीं, आप ऑफिस में ही हैं, शायद अपने केबिन में ही हैं, शायद अपने एरिया में ही हैं, और फिर वॉक करके आप आ गए, तो ये walking ब्रेक हो सकता है। अब पांच मिथ बताने जा रहा हूं, टाइम बहुत कम बचा है, बट क्विकली मैं पांच मिथ आपको बता रहा हूं। हर चीज की मिथ्या धारणाएं होती हैं और walking में भी ऐसी ही है। तो सबसे पहले पहला जो मिथ मैं लेने जा रहा हूं वन बाय वन, पहला जो मिथ है वो ये कि आपको दस हजार कदम चलना ही चाहिए बेनिफिट लेने के लिए, अदरवाइज कोई फायदा नहीं है। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये मिथ्या धारणा है, ये मिथ है, इट्स नॉट ट्रू.
American heart association AHA सबसे ज्यादा ऑथोरिटी रखने वाला, इंफॉर्मेशन देने वाला अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन ये कहता है कि 30 मिनट यदि आप एक्सरसाइज प्रतिदिन करते हैं and if you have been sedentary, तो भी आपके लिए ये 30 मिनट वाला चीज जो है प्रॉपर है, फाइन है। कोई जरूरी नहीं है कि आप 10,000 कदम ही करें वो फायदे लेने के लिए। 10,000 कदम करें बहुत बढ़िया, डब्ल्यू एच ओ का 8,000 फॉलो कर लें बहुत बढ़िया, लेकिन यदि नहीं कर पाए हैं, सेडेंट्री हैं, किसी वजह से व्यस्त हैं, तो आप ऐसा करें, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब एक और चीज कि यदि आप लंबे समय से सेडेंट्री पड़े हुए हैं, 3-4-5 महीने हो गए आप ऑफिस को लेके या किसी वर्क को लेके या किसी बात को लेके या आपके बॉडी के कोई तकलीफ को लेके आप सेडेंट्री हो गए हैं, आप जो है एक्टिव नहीं है बहुत ज्यादा, 1000-2000 कदम के अंदर ही घूम रहे हैं, तो do not worry, just get started, add few more minutes of exercise every day, every week में आप थोड़ा सा बढ़ाएं, थोड़ा सा बढ़ाएं और हर दिन गोल लेते जाएं तो हो जाएगा। 10,000 नहीं हुआ है तो कोई फायदा ही नहीं है बोल के छोड़ने का मतलब नहीं। Myth number 2, walking for people who can not run. ऐसा कहा जाता है कि जो दौड़ नहीं सकता उसके लिए walking है, बाकी लोगों को दौड़ना चाहिए। ऐसा आपको कहते हुए बहुत लोग मिल जाएंगे। और हमने तो सुना काफी fitness एक्सपर्ट्स जो gym को ट्रेन कर रहे हैं, उन्होंने भी ऐसा बताया। मैंने उनको करेक्ट किया, उन्होंने हमसे रेफरेंस मांगा, मैंने उनको साइंटिफिक रेफरेंस दिया और उसके बाद उन्होंने भी कहा कि अरे मैं इतने समय से गलत बता रहा था लोगों को और मैं एक अच्छा खासा ट्रेनर हूं और मैं सबको गलत बता रहा था क्योंकि उनके ट्रेनर ने उनको गलत बताया था। तो ऐसे myths होते हैं जो घूमते रहते हैं। तो ये walking केवल दौड़ने, जो नहीं दौड़ सकता उसके लिए walking है, बाकी तो walking का कोई फायदा नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सही नहीं है। Walking is for everyone. Research confirm करता है कि lower rate of hypertension, high cholesterol, heart disease और डायबिटीज रेगुलर वॉकर में पाया गया रनर की अपेक्षा ज्यादा। मतलब जो लोग दौड़ रहे थे उनके स्वास्थ्य में इन सब बीमारियों का जो जिक्र मैंने किया वो ज्यादा था बनिस्पत की जो रेगुलर वॉकर थे। तो ये जो है मिथ है। मिथ नंबर 3, walking is not an effective exercise for weight loss. बोलते हैं जैसे walking से वेट लॉस का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए walking का कोई फायदा नहीं। ऐसा नहीं है, ये सही नहीं है। Walking can be great way to maintain a healthy weight. Actually healthy weight यदि मेंटेन करना है तो walking बढ़िया है। रिसर्च ये कहता है कि आप यदि वेरिंग walking करते हैं, मतलब वेरिंग स्पीड में, कभी मतलब आप ब्रिस्क कर रहे हैं, आप फास्ट कर रहे हैं, आप स्लो कर रहे हैं, यदि ऐसा कुछ कर रहे हैं तो ये workout का काम कर जाता है और ये जो है 20% ज्यादा कैलोरी बर्न करता है आपका। आप एक नॉर्मल तरीके से चल रहे हैं, आप एक चल रहे हैं जिसमें बीच में आप एक पेस बढ़ा देते हैं, फिर आप कम करते हैं, फिर मतलब वेरिएबल तरीके से यदि आपने उसकी स्पीड को रखी है तो ये 20% तक आपका कैलोरी बर्न का रेट बढ़ा देता है। So when you walk for weight loss, shake up.
अपने रूटीन को थोड़ा सा उस तरीके से एडजस्ट करें, कुछ स्पीड वेरिएशन लाएं उसमें, और उसके साथ साथ आप इसके बेहतरीन फायदे ले सकते हैं और उसका फायदा हो सकता है। मिथ नंबर फोर, आप जो है यदि आप बात करें walking की तो एक ऐसी धारणा होती है, या आप इसको कहीं मानते हो तो, कि जितने देर वॉक करते हो उतना ही देर इसका फायदा है, बाद में इसका फायदा नहीं है। ऐसा नहीं है, ये भी मिथ्या है, क्योंकि जो एंडोर्फिन रिलीज होता है, जिसको हैप्पी केमिकल्स जो रिलीज हो रहे हैं जब आप वॉक कर रहे होते हैं, तो वो जो है आपके मूड को घंटों तक, तकरीबन छह घंटे आठ घंटे तक पॉपअप रख, पेपअप रखते हैं और आपको एलिवेटेड रखते हैं, आपको चार्ज रखते हैं, आपको बढ़िया रखते हैं। It also supports a better night sleep. Walk का जो सबसे बड़ा फायदा है वो ये है कि आपकी नींद अच्छी आएगी। आप सुबह वॉक कर रहे हैं, अगले रात को नींद बहुत अच्छी आएगी, क्योंकि इसका डायरेक्ट कनेक्शन आपके सर्कैडियन रिदम से है। बॉडी का स्लीप वेक साइकिल जो है, शरीर के अंदर एक घड़ी लगी हुई है, वो जो स्लीप वेक साइकिल डिसाइड कर रही है उससे कनेक्टेड है। और जब आप वॉक बढ़िया करते हैं, ज्यादा करते हैं, तो आप देखिएगा आपको नींद भी समय पे आएगी और समय पे नींद खुलेगी भी। तो ये walking का एक फायदा है। Walking improves your balance and coordination. तो इसके साथ साथ क्या होता है कि आपकी मूड है, आपका सारा कुछ, सारा कुछ जो है, बोन्स हैं, मसल्स हैं, सब के पे बढ़िया असर होता है। मिथ फाइव और आखिरी मिथ ये है कि walking is bad for your knees. बहुत लोग कहते हैं कि घुटने के लिए walking ठीक नहीं है, ज्यादा चला इसलिए घुटने उसके घिस गए। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये पूरी की पूरी मिथ है। Only people with sensitive knee joints, किसी का मान लीजिए कि ऑस्टियोआर्थराइटिस हुआ पड़ा है, घुटना ऑलरेडी घिसा हुआ है, तो ज्यादा चलने से नुकसान होगा वहां पे। ये उस बीमार व्यक्ति के लिए है जिसका घुटने में तकलीफ हुआ है या किसी का सेंसिटिव नी जॉइंट है, तो उनको तकलीफ हो सकती है, उनको चैलेंज हो सकता है। बट बाकी सारे लोगों के लिए it is perfect, it is better, because ये क्या करेगा कि walking is recommended. कोई भी डॉक्टर के पास जाइए, कोई भी बीमारी आप बता रहे हैं, walking रिकमेंड किया जाता है, क्योंकि ये क्या करता है तो ये फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेंथ बढ़ाता है उसी जॉइंट की। Actually walking can help in relieving joint pain also. और बहुत सारे लोगों को जिसको जॉइंट पेन होगा, आप पूछेंगे तो पेन है, लेकिन जब वो वॉक को निकलते हैं या वॉक करने लग जाते हैं तो पेन रिलीव हो जाता है, क्योंकि वो पेन को भी रिलीव करता है और फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेंथ भी लाता है। So this was about today's session, everything that you wanted to know about walking. और इसमें मैंने ऑलमोस्ट एवरीथिंग कवर किया, हर का पांच पांच टॉप कवर किया और साइंस बैक्ड फैक्ट आपको दिए।
Now I am sure that you have got value from this session. ये जो आपने पिछला 50-55 मिनट बिताया, इसमें मैंने आपको वैल्यू देने की कोशिश की और I am sure आपको वैल्यू मिला होगा। द बेस्ट वैल्यू जो आप इस सेशन से ले सकते हैं वो ये कि यदि आप वॉक पे नहीं जाते हैं आपके व्यस्तता की वजह से या किसी और रीजन से, तो कल से आप walking शुरू करें। और यदि आप वॉक पे जाते हैं बट रेगुलर नहीं है, बीच-बीच में नहीं जा पाते हैं, बीच-बीच में जा पाते हैं, तो उसको रेगुलर कर लें कल से, क्योंकि इसके लिए कोई तैयारी नहीं लगती। जस्ट चले जाएं, 8000 नहीं करके 2000 करके आ जाएं, 200 कदम करके आ जाएं, that's fine, but do not break the chain, streak को तोड़िए मत। और तीसरा टाइप का व्यक्ति जो कि रेगुलर वॉक को जाता है, कभी ब्रेक नहीं करता, उसके लिए भी इस सेशन से बेस्ट टेक अवे ये होगा कि आप अपने पोस्चर को चेक करें, करेक्ट वे ऑफ walking को चेक करें और देखें कि क्या आप सही तरीके से वॉक कर रहे हैं, सही समय पे वॉक कर रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि आप गलत समय पे वॉक कर रहे हैं, गलत तरीके से वॉक कर रहे हैं। तो ये था। आप हमारे यूट्यूब चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि ऐसे more informative video, all science backed video आप देख सकें। और ये सारा कुछ आपको लेके आता है वेल्दी लाइफ रिवॉर्ड्स, जो इंडिया का फर्स्ट वेलनेस रिवॉर्ड प्रोग्राम है। और यदि आप अभी तक आपने इस वेलनेस रिवॉर्ड को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी आप ज्वाइन करें, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। You can join within a minute. Simply log on to wellthylife dot in and create your account. Your email ID, your phone number and your account is created. And जो भी आप अपने health के लिए कुछ करें, जानना चाहें, करना चाहें, ज्यादा कदम चलना चाहें, उसके लिए भी आपको इसमें रिवॉर्ड मिलेगा। All you need to do is log in, sign up. Sorry, go and sign up. Sign up करने के लिए आपको इनवाइट कोड लगेगा, और इनवाइट कोड कहां मिलेगा ये एक बड़ा सवाल आपके पास आ सकता है। तो आपको जिन्होंने इस सेशन में बुलाया होगा वो आपको इनवाइट कोड देके आपकी मदद कर देंगे। जिन्होंने आपको ये बताया होगा उनके पास से भी आप इनवाइट कोड मांग सकते हैं। तो इनवाइट कोड लेके आप इसको ज्वाइन हो सकते हैं। And that's all in this session. Thank you so much.